अलो अल्गर्डियो विरॉस टेस्टेस्टोरॉन को बढ़ाने के लिए बहुत सारे लोग कई तरीके के सवाल पूछते हैं तो इसको आपको कॉप्लिकेटिड नहीं बनाना बलकि बहुत आसान तरीके से इसको समझना है बेसिकली देखा जाए है हर चीज में इंपोर्टन रोल खाने पीने का तो होता ही है तो यहां मैं इन चीजों को तो नहीं बताऊँगा कि जो कैपिल होता है वो खरीज सकता है बहुत सारी महंगी चीजें हैं चाहे वो प्रोटीन डाइट हो कोई सप्लिमेंट हो तो इनको 10 मिनिट की दूपो वो आपको लेडी चाहिए सफिशेंट है 10 मिनिट में वैल उसके अलावा भी अगर विटेमिन डी आपको प्रोपर मात्रा में चाहिए तो वो ग्रीन लीव्स में सबसे जादा होता है ग्रीन लीवस को आपको ज़रू खाने में इस्तेमाल करना चाहिए जैसे कि आप इसकी deficiency को पूरा करें, क्योंकि इसका बहुत बड़ा रोल आपके हर्मोन से होता है. दूसरा होता है, इसमें आपकी physical exercise. अब ही कुछ लोग ऐसे भी हैं, जो दिन में बहुत सारा काम करते हैं, बहुत heavy workout करते हैं, मेहनत का काम करते हैं, तो ऐसे लोगों को तो मैं रीग होगा कि वो exercise करें, क्योंकि उनका वैसे ही बहुत सारा workout है. लेकिन जो लोग बैठने का जिनका बहुत सारा काम है, या फिर दिन भर office में बैठे रहना है, या फिर कोई ऐसा काम है जिसमें movement ही नहीं है body में, तो उन लोगों को physical exercise जरूर करनी चाहिए, चाहें jogging हो या फिर कहीं आप किसी workout के लिए किसी gym में जाए. उसके अलावा जो आप option आते हैं, वो है आपका mental stress. अगर किसी भी तरीके का आपके उपर दवाब है, काम का pressure है, कोई targeted काम है आपके पास, या फिर किसी भी तरीके का मन पर बोज या पढ़ाई का, या किसी भी तरीके का जो भी आपके साथ जुड़ा हुआ हो, अगर वो आपको महसूस होता है, लगता है कि हाँ मैं stress में हूँ, दवाब में हूँ, या मुझ पर pressure है, तो ऐसे सिती में आपको अपने नजदी की district hospital में जरूर कॉंटेक्ट करना चाहिए हो, वहाँ जाकर जो मन कक्ष है, उसमें जाकर डॉक्टर से मिलना चाहिए, बिकॉज अगर stress रहेगा, long term तक वो convert हो जाएगा depression में, और depression और stress long term तक रहने से hormonal imbalance हो जाता है, और बद्दे को पता ही नहीं चलता कि, इसकी वज़े से भी हमें sexual problem हो सकती है, या फिर hormonal problem हो सकती है, तो ये बहुत बड़ा issue है, इसके बाद आता है एक अच्छी नीन, अच्छी नीन को अगर मैं कहूँ कि आप अच्छे से सो जाईए, तो not possible कि आप अच्छे से सिर्फ कहने से ही सो जाए, अगर tension है, stress है, तो जाहर सी बात है कि नीन नहीं आएगी, ऐसे में ये ज़रूरी है कि आप अपनी tension या फिर जो stress है, या depression की इस्तेती है, गबना हुआ खाना ही, हम समय पर खा लें, तब भी हम इस कमी को पूरा कर सकते हैं, लोगों mostly लोग दिन में दो बार खाना खाते हैं, तो अगर आपके सारे से situation है, तो आप दिन में कम से कम चार बार खाना खाएं, हर बार एक normal time जो हमारी होती है, उससे थोड़ा सा कम लें, लेकिन चार बार खाएं, तो चार बार अगर आप खाएंगे, जिसमें दाल, सबजी, रोटी होगी, तो वही आपकी इस deficiency को पूरा कर सकती है, लेकिन दिन में दो बार सिरफ आप खाना खाएंगे, तो फिर नहीं होगी, तो टेस्टेसरान को बढ़ाने के यह जो major issues थे वो यही है, और इन पर अगर आप ध्यान देंगे, तो यह बहुत जल्दी manage हो सकता है, कुछ ऐसा नहीं है कि यह improve नहीं हो सकता, वाल नेक्स वीडियो में नेट आपकी के साथ में मिलेंगे, तो यह जिए तो यह जितना चीए,